आज मैं अपने बच्चों की मोस्ट फेवरेट रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, यानी कि vegmanchurian की रेसिपी। वैसे काफ़ी टाइम से वो लोग इसे बनाने को बोल रहे थे, बट बच्चों के एग्ज़ाम की वजह से मैं नहीं बना पा रही थी, क्योंकि इसे बनाने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो फाइनली आज उन लोगों का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है, तो मैंने सोचा कि आज बच्चों की फेवरेट डिश ही मैं बना लेती हूँ और उसकी वीडियो भी आप सभी के साथ शेयर कर दूँगी। और manchurian बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिससे जो manchurian बॉल्स है ना काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और उसमें आपको बहुत ज़्यादा मैदा वगैरह डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो हमारे manchurian एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बन करके तैयार हो, उसके लिए मैं यहाँ पे काफ़ी सारी टिप्स और ट्रिक भी बताऊंगी, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और यदि आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे manchurian बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा पत्ता गोभी ले लिया है। तो एक छोटे साइज़ की पत्ता गोभी थी तो मैंने आधा ही उसका यूज़ किया है। तो इसे पहले मैं रफली चॉप कर ले रही हूँ और अब मैं यहाँ पे चॉपर का यूज़ करूँगी, क्योंकि manchurian बनाने के लिए सब्जियों को काफ़ी बारीक से चॉप करना पड़ता है, तो चॉपर काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है manchurian बनाने के लिए। तो इसमें पत्ता गोभी को डाल करके इस तरीके से पुश करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी हमारी ये जो पत्ता गोभी है ना काफ़ी बारीक से चॉप हो जाएगी। तो नाइफ़ वगैरह से इतनी बारीक से चॉप नहीं हो पाती है सब्जियाँ। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही जल्दी हमारी ये पत्ता गोभी कितने बारीक से यहाँ पे चॉप हो चुकी है। तो इसे मैं अलग से बाउल में निकाल लेती हूँ। अगर आपके पास ये चॉपर नहीं है ना तो आप यहाँ पे मिक्सर में भी इस काम को कर सकते हैं। तो बस पल्स मोड पे ही आप दो से तीन बार जब मिक्सर को चलाएंगे तो सारी सब्जियां जो है ना अच्छे से चॉप हो जाएगी। तो अब यहाँ पे मैं एक बड़े साइज़ की गाजर ले रही हूँ, जिसका मैंने आधा ही यूज़ किया है। तो इसे भी मैं इस तरीके से कट करके चॉपर में ही चॉप कर ले रही हूँ। तो गाजर भी आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे बारीक से एकदम चॉप हो हो गई है। तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। तो बहुत ही इजी होता है इस तरीके से काम करना। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच भर नमक। नमक ऐड करने से क्या होगी ना कि इन सब्जियों में जो भी एक्स्ट्रा जो नेचुरली पानी होता है ना वो अच्छे से रिलीज़ हो जाएगी। तो इसे अच्छे से मिक्स करके मैं 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखती हूँ। तब तक मैं आगे की प्रोसेस यहाँ पे देख लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिए दो बड़े साइज़ के प्याज और ढेर सारी मैंने यहाँ पे लहसुन ली है। दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा और हरी मिर्च और एक मैं यहाँ पे शिमला मिर्च ले रही हूँ। अब यहाँ पे देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। तो मैं इन सब्जियों को अच्छे से निचोड़ करके इसमें जो पानी रिलीज़ हुई ना उसे मैं निकाल लेती हूँ। तो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे सब्जियों को निचोड़ना होता है। यदि इस तरीके से हाथों से ना निकले ना तो आप कोई भी कॉटन क्लॉथ में इसे रख करके अच्छे से इसे निचोड़ करके सारे पानी को आप निकाल सकते हैं। बट इस तरीके से हाथों से मैं कर रही हूँ, बहुत ही ईजिली जब आप इसे निचोड़ेंगे तो आप देख रहे हैं ना बहुत सारी इसमें से पानी रिलीज़ हो जाएगी।
तो यहाँ पे हमें सारे पानी को अच्छे से निकाल लेना होता है ताकि हमारी जो सब्ज़ियाँ एकदम से ड्राई हो जाए। तो ये देखिए बहुत सारी इसमें से पानी निकल आई है। तब इन सब्जियों को मैं रखती हूँ साइड पे। अब यहाँ पे मैंने एक कप सोया चंक को गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए भिगो करके रख दिया था और इसे भी मैंने अच्छे से निचोड़ दिया है। तो इसे मैं बारीक बारीक कट कर ले रही हूँ। यहाँ पे Manchurian बॉल्स बनाने के लिए मैं यहाँ पे बारीक कटे हुए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और एक प्याज को मैंने एकदम बारीक से चॉप कर लिया है। तो सारी सब्जियों के साथ इसे भी मिक्स कर देंगे। और साथ ही में यहाँ पे मैंने सोयाबीन को भी अच्छे से बारीक से चॉप कर लिया है। तो इसे भी मैं इन सब्जियों में ऐड कर दूँगी। इस तरीके से आप एक बार सोया चंक के साथ Manchurian बना करके देखिएगा, बहुत ही गजब का फ्लेवर आता है। और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, दो चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर और दो चम्मच मैं यहाँ पे ऐड करूँगी मैदा। तो बहुत ज़्यादा मैदा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच चावल का आटा। तो इस तरीके से आप जब Manchurian बनाएंगे ना तो आपकी Manchurian जो है काफ़ी क्रिस्पी बन करके तैयार होगी। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच सोया सॉस और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कोई भी पानी वगैरह यहाँ पे डालने की ज़रूरत नहीं है, बस स्टार्टिंग में ना ये थोड़ी सी ड्राई लगेगी, बट इसे हाथों से मसल मसल के जब मिक्स करेंगे ना तो ये एक अच्छा सा इसका डो बन करके तैयार हो जाएगा। यदि यहाँ पे आपके ये जो डो है आपको काफ़ी गीला लगे तो आप यहाँ पे एक चम्मच चावल का आटा और मिक्स कर सकते हैं। चावल के आटे की जगह आप मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे जो क्वांटिटी आपको बताई है ये बिल्कुल ही परफेक्ट है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपकी Manchurian जो है एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगी। हमारा ये डो बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप कोशिश कीजिएगा जो Manchurian के बॉल्स है ना एकदम छोटे साइज़ की ही बनाइएगा। काफ़ी ज़्यादा बड़ी बनाने से क्या होगी ना कि जो सब्जियां हैं उसे फ्राई होते समय अंदर से वो अच्छे से कुक नहीं हो पाएगी। तो मैं यहाँ पे एकदम छोटे-छोटे साइज़ की इसकी बॉल्स बना रही हूँ। तो काफ़ी ईजिली ये बन जाती है। यदि यहाँ पे आपको लगे कि ये थोड़ी सी गीली है तो आप इसमें थोड़े से मैदे का यूज़ और कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सारे बॉल्स को बना लिया है। तो अब मैं इसे साइड पे रखती हूँ। और यहाँ पे देखिए ग्रेवी बनाने के लिए मैंने शिमला मिर्च को इस तरीके से स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। साथ ही में प्याज को भी मैं इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस में कट करके इसे अलग कर ली हूँ, यानी इसके सारे लेयर को मैंने अलग कर लिया। काफ़ी सारी मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ को कट किया है और अदरक के जूलियन भी मैंने कट किए हैं और हरी मिर्च को भी मैंने लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब गैस पे मैं एक कढ़ाई रख रही हूँ और इसमें मैं ले रही हूँ रिफाइन ऑयल, क्योंकि मैं यहाँ पे बॉल्स को फ्राई करूँगी। तो तेल को पहले मैंने अच्छे से हीट कर लिया है, उसके बाद फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पे मैं यहाँ पे एक बॉल्स को फ्राई करके पहले चेक कर ले रही हूँ, ताकि जो हमारे बॉल्स है वो ऑयल में जाकर बिखर ना जाए, टूट ना जाए। यदि यहाँ पे आपके बॉल्स टूट रहे हैं या फट रहे हैं तो आप इसमें थोड़ी सी मैदे को और मिक्स करके उसके बाद आप बॉल्स को फ्राई कीजिएगा। तो आपके जो Manchurian बॉल्स है एकदम परफेक्ट बनेंगे। बट हमारी ये बॉल्स एकदम से परफेक्ट है तो मैं यहाँ पे सारे बॉल्स को एक ही बार डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो याद रखें, तेल को पहले अच्छे से गर्म होने के बाद लो फ्लेम पे हमें यहाँ पे इस बॉल्स को फ्राई करना होता है, ताकि यहाँ पे जो सब्जियाँ हैं ना अंदर बाहर अच्छे से कुक हो जाए। तो इसे अच्छा से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे डीप फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर हमारी इस बॉल्स में आ चुकी है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारे बॉल्स को फ्राई कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे हमारे सारे Manchurian के बॉल्स बन करके तैयार हो चुके हैं और देख रहे हैं ना बहुत ही प्यारा सा इसमें कलर आ गया है और एकदम से बाहर से क्रिस्पी हमारे ये बॉल्स बन करके तैयार हुई है। और ये बाहर से जितनी ज़्यादा क्रिस्पी है ना, अंदर से उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। एज अ स्नैक्स भी आप इसे खा सकते हैं। तो मैं आपको एक बॉल्स तोड़ करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, अंदर बाहर बहुत ही अच्छे से ये कुक हो चुकी है। तो आप इसे ऐसे भी केचप के साथ खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। अब यहाँ पे ग्रेवी बनाने के लिए मैं एक बाउल में एक बड़े चम्मच में यहाँ पे कॉर्न स्टार्च ले रही हूँ। छोटे चम्मच से आप बोलेंगे तो दो चम्मच होगी और थोड़ा सा पानी डालकर पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चूँकि मैं यहाँ पे ग्रेवी वाली Manchurian बनाने वाली हूँ तो मैं यहाँ पे एक गिलास पानी और इसमें ऐड कर रही हूँ। तो हमारी ये घोल बन करके तैयार हो चुकी है। तो अभी मैं इसे रखती हूँ साइड पे। अब यहाँ गैस पे मैंने वही कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं डालूंगी सबसे पहले लहसुन। अब चूँकि Manchurian जो है वो चाइनीज़ डिश है तो इसमें ढेर सारी लहसुन मैं डाल रही हूँ। इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया Manchurian में आ जाएगी। तो लहसुन को हल्का सा गोल्डन कलर होने देते हैं, उसके बाद मैं यहाँ पे सारी चीज़ें मिक्स करूँगी। तो लहसुन हमारी गोल्डन हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हमारे कटे हुए अदरक, हरी मिर्च और इन सब चीज़ों को भी थर्टी सेकेंड के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए। अब मैं इसमें हमारे कटे हुए शिमला मिर्च और प्याज को भी ऐड कर दूंगी। अब इन सारी सब्जियों को हम हाई फ्लेम पे ही दो से तीन मिनट तक भुनेंगे। लो फ्लेम पे इसे नहीं पकाना होता है, वरना सब्जियां जो है ना काफ़ी गल जाएगी। तो Manchurian वगैरह में सब्जियां थोड़ी सी खड़ी ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैं हाई फ्लेम पे इसे कुक कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक मैं यहाँ पे थोड़ी कम ही यूज़ करूँगी। साथ ही में चौथाई चम्मच मैंने काली मिर्च को कूट करके इसमें ऐड किया। इसे फ्लेवर Manchurian में बहुत ही बढ़िया आता है। अब यहाँ पे देखिए सारी सब्जियाँ जो है ना थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच सोया सॉस और दो चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टोमेटो केचप और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें केचप नहीं डालना होता है। अब हमारी Manchurian को एकदम रेस्टोरेंट और ढाबे स्टाइल बनाने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच Manchurian मसाला। यदि आपके पास है तो आप ऐड कीजिएगा, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे ऐड करने से बहुत ही बढ़िया इसमें फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे जो मैंने इस कॉर्नफ्लावर का घोल तैयार करके रखा था ना, इसे धीरे धीरे करके इन सब्जियों में ऐड कर देंगे। याद रखिए यहाँ सब्जियों को बहुत ज़्यादा भूनना नहीं होता है, हल्का सा ये भुन जाए तो इसमें मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का घोल को रेडी करके डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं डालूँगी रेड चिल्ली सॉस। तो रेड चिल्ली सॉस हमारे पास नहीं थी तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च को एक चम्मच पानी के साथ इसका घोल तैयार करके इसमें ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से हमारी रेड चिल्ली सॉस की कमी भी पूरी हो गई है। और अब आप देख रहे हैं हमारी ये जो ग्रेवी है ना, बहुत ही प्यारा से इसमें कलर आ चुका है। तो इस तरीके से यदि आपके पास रेड चिल्ली सॉस नहीं है तो आप इसे कश्मीरी लाल मिर्च से भी मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी ये जो ग्रेवी है बन करके तैयार हो चुकी है। यदि आप ड्राई Manchurian बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे और पानी ऐड मत कीजिएगा, बट मैं थोड़ी सी ग्रेवी वाली बनाऊँगी क्योंकि हमारे बच्चों को ग्रेवी वाली Manchurian पसंद है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। अभी इसे मैं एक मिनट तक अच्छे से चलाते हुए पका रही हूँ ताकि यहाँ पे जो मैंने कॉर्नफ्लावर को ऐड किया है उसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए और इसमें बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ पे अब सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो चुकी है। तो मैं यहाँ पे एक गिलास भर पानी इसमें ऐड करूँगी क्योंकि अभी इसमें Manchurian बॉल्स भी हमें ऐड करना है, तो उसमें भी पानी जो है ना अच्छे से सोख लेती है। तो यहाँ पे पानी को ऐड करने के बाद इसमें अच्छे से उबाल आने देती हूँ और जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगी तो फिर मैं यहाँ पे अपने Manchurian बॉल्स को ऐड कर दूँगी। तो आप Manchurian बॉल्स तभी ऐड कीजिएगा जब आपको इसे खाना हो, क्योंकि ये जो होती है ना गर्म ही ज़्यादा अच्छी लगती है और बार बार आप इसे गर्म करेंगे तो इसका टेस्ट जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। बट जब आपको इसे खाना हो ना तभी आप इसमें बॉल्स को ऐड कीजिएगा। तो हमारी ये Manchurian बन करके तैयार हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। आप देख रहे हैं ना इसकी कलर, इसका टेक्सचर बहुत ही प्यारा आया है। बहुत ही डिलीशियस हमारी ये Manchurian बन करके तैयार हुई है, बिल्कुल ढाबे और रेस्टोरेंट के जैसी। यहाँ तक कि ढाबे और रेस्टोरेंट से भी बेहतर हमारी ये Manchurian बन करके तैयार हुई है। और ये उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो एक बार आप भी इस तरीके से बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। गारंटी है कि आपके भी घर में लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और एक बार आप ये यदि इस तरीके से बना लेंगे ना तो बाकी सारे पुराने तरीके आप भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा ये डिलीशियस बन करके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स चलिए मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। और आज की ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.